हम LCM and HCF chapter पढ़ रहे हैं, अगर आपने मेरे चनल सब्सक्राइब गर रखा था आपको दो बाते बता होंगी कि मैं कोई भी कोशन सिर्फ शॉट ट्रिक्स है नहीं कराता और कोई भी कोशन का सिर्फ और सिर्फ बेसिक कंसेप्ट नहीं कराता मतलब क्या कह रहा है कोशन में, एक परफेक्ट स्कोर नमबर बताओ, इन चारों में से पूर्टी नाइन हंडर्ड, शिक्सीन हंडर्ड, थर्टी सिक्स हंडर्ड और फॉर्टी थाउजन फोर हंडर्ड, ये चौर ऑप्शन दे रखिए हैं हमें कोशन के अंदर, मैं सारे के सारे कोशन वह ही कराऊंगा जो प्रिडिक जांट में आये भी वे कोश्म है, पहली बात मैं आपको बताऊंगा इस कोश्म का basic concept, उसकर बताऊंगा इस कोश्म को कैसे करते हैं, शौट ट्रिक से सिर्फ 5 से 10 सेकंड के अंदर देखो मुझे दोना चुछी लेके चलनी है पहले आपको कोशन का basic concept समझाऊंगा पूरा का पूरा की ये कोशन कैसे होता है इस कोशन की root cause क्या है उसके अदर आप उसका अगर देह लेंगे शौट ट्रिक ठीक है ना देखो कह रहा है find the least perfect square number ऐसा इन चारो में ने सबसे छोटा perfect square number कौन सा है जो 12, 15, 20 और 24 से divisible हो ठीक है ना इन चारो number से divisible होना चाहिए ये नहीं सिर्फ 12 से हो और 20 से ना हो 12 से भी हो 15 से भी हो और 20 से भी हो अगें 2, 3, 15, 10, and 6 आयाते हैं 3 पर 1, 5, 10, and 2, then 2, 1, 5, 5, and 1, then 5 1, 1, 1, 1 हमने यहां पर LCM निकाली है LCM का answer क्या है देखो 2 multiply 2, multiply 3, multiply 2, multiply 5 अगर हम इन 500 का 500 numbers को multiply कर देंगे तो हमारा तो हमारा क्या आ जाएगा? LCM आ जाएगा 12, 15, 20, and 24 का LCM आ जाएगा मगर हमने इसके अंदर क्या निकालना है find the least perfect square number perfect square number के अंदर हम यह देखेंगे जो भी number के pair बन रहे है सिक्किए हां पर 2, 2 बर आ रहा है ठीक है इसको अलग कर लो 3 एक बर आ रहा है ना तो एक बर और multiply कर देना आपने एक बर और अपनी मर्जी से multiply कर दो number कर दिया multiply 3 2 भी एक बर आ रहा है देखो 2 तीन बर आ रहा था 2 का दो एक pair बन गया उसको अलग कर दो अब देखो क्या बन गया 2 2 जा 4 multiply 3 3 जा 9 multiply 2 2 जा 4 multiply 5 5 जा 25 अब इन सभी numbers को आपसे multiply कर दो आपका least perfect number आ जाएगा जो इन चारो numbers से divisible होगा मतलब कि देख लो 25 4 जा होता है 100 multiply 9 4 जा होता है 36 तो मतलब क्या answer आ गया 36 100 इस question का answer आ गया जो की था option number 3 ठीक है ना अब मुझे एक बात बताओ अगर हमने देख लिया यहाँ पर सबसे पहले कि यहाँ पर हमने देखा basic concept से इस question को कैसे करते हैं मैं दुबारा जायता हूँ आपको मैं एक ही बार एक question को रहाँगा basic concept से इसके और जितने भी हम question देखेंगे इस video के अंदर सारे के सारे देखेंगे short trick से पहली बात हमारा आया 2 multiply, 2 multiply, 3 multiply, 2 multiply, 5 मैं आपको एक बार पताई जो भी number आपको pair दिख रहे हैं इसे की 2 कितनी बार था 1, 2, 3 बार था मगर 2, 2 के pair बन रहे हैं इसको अलग कर लो 3 का कोई pair नहीं था तो इसलिए हम multiply 3 कर देंगे 2 का भी कोई pair नहीं बचा इन दोनों का pair बन गया इसका pair नहीं है इसके अंदर भी 2 multiply कर लेंगे और 5 का भी कोई pair नहीं है इसके अंदर भी 5 multiply कर लेंगे same number multiply करेंगे तो टू जा हो गया 4, ती थी जा हो गया 9, तो टू जा हो गया 4 और 55 जा हो गया 25 ये perfect square number बनाने के लिए हम वो ही same number multiply करेंगे ठीक है न तभी perfect square number बनेगा हमारा 25, 4 जा हो गया 100, multiply 9, 4 जा हो गया 36 तो हमारा इस तरीके से 36, 100 आंसर आ गया ये हो गया हमारा basic conception question उसके बद आगे वड़ते हैं अब मैं बताता हूं आपको इस question हो कैसे करते हैं short trick से आपको पता है हमने क्या देखना है एक ऐसे number है 15, 20, 15, 12, 15, 20 और 24, 4 number है हमें ये बताना है कि पहली बात इन 4 number के अंदर ऐसा कौन सा number है जो इन 4 number से divisible हो दूसरी बात हमने ये देखना है कि वो perfect square number भी होन जैसे कि अगर मैं 1600 की बात करूँ तो मुझे पता 15 से divisible नहीं है 15 से divisible क्यों नहीं है इसकी बात करते हैं देखो 15 का divisible tool क्या होता है जो number 3 and 5 दोनों से divisible होते हैं वो number 15 से भी होते हैं तो आपको पता है पहले बात पता है 15 के divisible tool के बात करें जिसके unit digit पे 0 और 5 आता है वो number 5 से divisible होते हैं यह भी 0 यह भी 0 यह भी 0 यह भी 0 तो मतलब यह number 4 के 5 से divisible है अगर हम बात करें 3 की divisibility rule की रूख होते हैं अगर हम digit sum कर देए बैसे तो मैंने आपको एक और तरीका सखाया है बाया है तो मैंने आको बताया है इस वाली वीडियो के अंदर बहुत डिटेल है और ना ही 3 से divisible है तो हम क्या करेंगे ये नंबर मतलब कि 1600 नंबर 15 से divisible नहीं होगा तो हम इसको हटा देंगे ठीक है 4900 की बात करते हैं इसका digit sum क्या जाएगा digit sum आ जाएगा इसका 4 प्लस 9 आ गया 13 अगें इसका digit sum करेंगे तो 4 आ जाएगा 43 का multiple नहीं है तो ये 4900 भी क्या जाएगा 4 से 3 से divisible नहीं होगा ठीक है अब बात करते हैं 3600 की ठीक है ये नंबर 5 से divisible है और 3 से भी divisible है क्यों क्योंकि 3 प्लस 6 आ गया 9 और 9 3 का multiple है और इस तरीके से 1 प्लस 4 प्लस 4 यहां भी 9 आ रहा है तो ये भी 3 का multiple है तो मुझे ये पता लग गया कि 3600 और 14400 ये दोनों को नंबर 3 और 5 से divisible है मतलब 15 से भी divisible है ठीक है आगे बढ़ते हैं हम देखते हैं आगे इसके बाद 20 का divisible rule जो नंबर 4 और 5 दोनों से divisible होते हैं वो क्या होते हैं 20 से भी divisible होते हैं ये दो number 5 से divisible है क्योंकि इनकी unit digit पे 0 आ रहा है ये number 4 से भी divisible है क्योंकि इसकी last की unit digit दोनों के दोनों 0 है तो मतलब ये 4 से भी divisible है तो हमें ये देखना है ये number 20 से भी divisible होते है मैं आपको समझाने के लिए इतने basic concept से जा रहा हूँ अगला question मैं उड़ा दूँगा सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 second के अंदर हो जाएगा मगर आपको समझाने के लिए आपको ताकि हर student को समझा जा जा है ये मैं समझाना है कि ये तरीका time taking है time taking बिल्कुल भी नहीं है आपको समझाने के लिए इतने basic some concept से जा रहा हूँ जो number 3 and 8 दोनों से divisible होते हैं वो number 24 से divisible होते हैं ये देख लिए हमने ये number 3 से है ये भी number 3 से है ये number देख लेते हैं 8 से है के नहीं है ये भी number देख लेते हैं 8 से है के नहीं है अब देखो 600 की बात करते हैं ये number 8 से divisible है के नहीं है 7, 8 जा होता है 56 पच्छा 40, 850 होता है 40, तो मतला पता लग गया है मुझे ये नमबर 3600 divisible है 8 से, अगर किसी भी नमबर की last 3 digit अगर divisible है 8 से, तो पूरा का पूरा नमबर 8 से divisible होता है, अगर 400 की बात कर लेते हैं, 400 भी होगा, देखो पता है कैसे, 850, 40, remaining बचा 0, तो मतला आपने ये देख लिया कि ये नमबर, दोनों को दोनमबर 3 से भी है, 4 से भी है, 5 से भी है, 8 से भी है, तो आपने ये बात देखी कि दोनों-दोनमबर 3 से भी है, 5 से भी है, 4 से भी है, 24 से मतला कि ये नमबर 12 से भी divisible है, 15 से भी 20 से भी और 24 से भी तो मतलग 3600 भी और 14400 भी दोनों को दोनों option हमारे satisfied करते हैं मगर आपने एक बात देखी question के अंदर क्या रहा था find the least perfect square number ये दोनों को दोनों नंबर perfect square रहा है ये किसका perfect square रहा है 60 का ये किसका perfect square 120 का तो आपने एक बात देखनी है दोनों में से least कौन सा है 3600 least है option हमें question के अंदर clue दे रखा होता है clue देखके हमने पेचानना है least number बोला तो least number evil answer होगा और मैंने बताया basic concept से भी कैसे करते हैं questions को अब देखो बताता हूँ इसको question कैसे ही करते basic concept से option देखो अगर आपको मैं नोट सही है तो मैं इसकी pdf discussion में share कर दूँगा आप आँ से download कर सकते हैं देखो 4900 6400 दे रखा था 4900 1600 3600 और 14400 आपको ये पता है पंगरा का डिविजी टूल क्या आता है दो number 3 और 5 से होते हैं ये number 3 से नहीं है पहले 2 second के अंदर तो आपके 2 option eliminate हो गए बचा क्या आपने fight से देखना है दो number 5 से भी है दो number 3 से भी है इसका digit sum आ रहा 9 इसका digit sum आ रहा 9 ठीक हटा दो ये number 12 का डिविजी टूल क्या देखता है जो number 3 और 4 से होते हैं ये number 4 से भी है और 3 से भी है इसकी बाद करते हैं number 3 और 8 से divisible है 8 के लिए आप देख लेना 600 आ रहा है और 400 आ रहा है ये दोनों को दोना number 8 से भी divisible है अब आपने देखना है दोनों में छोटा कौन सा है छोटा कौन सा है 3600 number ठीक है ना आपने इस सरी के से questions करने है आपने LCM नहीं लेना LCM के बाद pair नहीं बनाने LCM ने 3 मिल्टिप्लाइ किया था एक बार 2 मिल्टिप्लाइ किया था एक बार 5 मिल्टिप्लाइ किया था ये basic concept है इस question का मगर मुझे बताना आपको ज़रूरी है सिर्फ short trick से सिखा दूंगा तो उसका मज़ा बिल्कुल भी नहीं आएगा ताकि आप समझ पाओ कि ये short trick apply किस जगा हो रही है हम क्यों बार-बार 2 मिल्टिप्लाइ कर रहे थे पेर क्यों ना रहे थे ठीक है आगे बात करते हैं देखो question की question में कहा रहा है the least number which is a perfect score and is divisible by each of the number कौन से number है 16 से divisible है 20 से divisible है 24 से divisible है वो number 1600 हो सकता है वो number 2500 हो सकता है वो number 36 सो हो सकता है वो number 6400 हो सकता है अब देखो इस question हो कैसे करोगे आप मुझे एक बाब बताओ आप आजओ 24 के divisibility rule पे जो number 3 और 8 से divisible होते हैं वो number 24 से divisible होते हैं आपको पता यह number 3 से divisible नहीं है, कि digit sum कितना आ रहा है, 1 plus 6, 7, तो मतलब यह number 3 से divisible नहीं है, तो मतलब 24 से भी हो ही नहीं सकता, तो कि 24 का divisible rule क्या होता है, कि जो number 3 and 8, दोनों से divisible हो, 24 से divisible होते हैं, 25 की बात करते हैं, इसका digit sum 2 plus 5, 7 आ रहा है, तो मतलब यह भी number 24 से divisible नहीं है, इसकी बात करते हैं, 6 plus 4 आ रहा है, 10, digit sum 1 आ रहा है, तो यह भी number 24 से divisible नहीं है, एक लोता option बचा जो हमने देख लिया, option की मदद से 3 plus 6, digit sum कितना आ रहा है, 9, यह number 24 से divisible है, 16 के लिए क्या आउता है, लास की 4 डिजिट अगर आपकी divisible है, 16 से 100 परसंट करके देख लिएना, यह 3600, 16 डिजिट इसकी divisible है, 24 के लिए क्या होता है, यह number 4 और 5, जो number 4 और 5 से divisible होते हैं, वो number 20 से divisible होते हैं, मतलब यह number 4 से divisible है, लास की 2 डिजिट 0 आ रही हैं, और 5 से बिजिट इसकी 0 है, 24 के लिए देख लिए आप, जो number 3 और 8 से divisible होते हैं, अभी हमने देखा, 600, 8 से divisible है, और इस तरीके से number 3 से बिजिट 9 आ रही है, तो आपने यह बात देखी, कि किस तरीके साँ option eliminate करके option निकाल सकते हैं, हमने ना LCM लिया, ना कुछ की, अगर आप LCM भी लेते हैं, देखो, इस question का answer 3600 आ रहा है option की मरत से, करके दिखा तो आपको कैसे होगा, LCM लेंगे 2 पे या 8 पे या 10 पे या 12 पे, ठीक है, ये 2 पे, 4 पे, 5 पे, 6 पे, again 2, 2, 5, 3, then 2, then 5, then 3, ये LCM का answer आ गया, 2 multiply, 2 multiply, 2 multiply, 2 multiply, 2 multiply, 5, multiply 3, देखो, आपने ये बात देखी, यहां पर 2, 2 के 2 पेर बन गे हैं, अलग कर लो, यहां भी रूटो के 2 पेर बन गे हैं, अलग कर लो, 5 का कोई पेर नहीं है, multiply कर दो 5, इसका भी 3 का कोई पेर नहीं है, multiply कर दो 3, तो answer कहा आ गया, 2 2 जा आ गया 4 2 2 जा आ गया 4 5 5 जा आ गया 25 multiply 3 3 जा आ गया 9 25 4 जा आ गया 100 again दुबारा से ही आंसर आ गया 9 4 जा गया 36 अभी मैंने आख पताया 36 इसका आंसर आ रहा था option की मदद से हमने देख लिया basic concept से इसका कैसी आंसर आ रहा है 3600 ठीक है अगलास question मैं कराता हूँ आपको इसी के base पे जो question है question का कहा रहा है find the least perfect square number which is exactly divisible by जो number 3 से भी divisible हो 5 4 से भी हो 5 से भी हो 6 से भी हो 8 से भी हो options दे रहे हैं 6400 144 00 option यही होते है 6250 most other times 3600 देखो आपको पता है number 3 की बात करें तो number 3 से divisible नहीं है इसका digit sum कितना आ रहा है 10 मतलब digit sum 1 आ गया तो number यह 3 से divisible नहीं है इस digit की बात करते है 1, 4, 4 तो मतलब यह digit sum कितना आ गया 9 आ गया इसका digit sum की बात करते है 6 plus 2, 8 plus 3, 13 मतलब की unit digit sum कितना आ गया 4 तो मतलब यह भी number three से divisible नहीं है इस direct की बात करते हैं। three plus six कितना आ गया? nine मतलब यह दोनो-दो number three से divisible है यह number four से भी divisible होेंगे क्योंकि इनकी दोनो की last digit zero zero है यह number dynos five give zero zero होेंगे, इनकी unit digit पर 00 है नंबर six से भी divisible होंगे क्योंकि यह number 2 से divisible है कि दोनों-दोन number even number है और 3 से divisible हमने देखी लिए है यहाँ पे यह number दोनों को दोन number 8 से भी divisible होंगी जैसे कि भी हमने देखा कि 400 भी divisible है 8 से और 600 भी divisible है 8 से तो छोटा number कौन सा है least number पूचा है जो कि आगया 3600 5 से 10 सेकेंड के अंदर हम इन questions को निकाल लेंगे वीडियो समझ आई जो short trick और basic concept दोनों-दोनों समझ आया तो मुझे comment करके बताना कि सर्फ दिस तरही किसा आपने समझाया मुझे समझ आ चुका ताकि और आगे आने विडियो में अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी और समझ भी आई तो इस वीडियो को आप उन student के हाँ जुरूर शेयर करें जो students education afford नहीं कर सकते ताकि एक भी student ऐसा ना रहा जाए जो सिर्फ पैसे के विज़य से पढ़ नहीं पारा थैंक यू सो मच